हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Application of Trigonometry exercise 9.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। A circus artist is climbing a 20 metre long rope which is tightly stretched and tied from the top of a vertical pole to the ground. Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground level is 30 degree. यहाँ पे क्या कहा है, एक पोल है, एक पोल से एक रस्सी बंधी हुई है ग्राउंड की तरफ जो कि 20 मीटर लॉन्ग रोप है, ठीक है, और एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन हमें 30 डिग्री दे रखा है, तो उस पोल की क्या हाइट होगी ये हमने फाइंड आउट करना है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले हम इसका फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ये मान लिया हमने क्या है, एक पोल, अपने पास से एज्यूम कर लेंगे, कोई भी हाइट हो सकती है, और इस पोल से ग्राउंड लेवल पे यहाँ पे कोई भी इसके टॉप से ग्राउंड लेवल पे एक रस्सी बंधी हुई है, ये हमने मान ली यहाँ पे एक रोप बंधी हुई है, इसका नाम रख देते हैं यहाँ पे ट्रायंगल का ए बी सी। और जो ये रोप है ना, ये 30 डिग्री का एंगल फॉर्म कर रही है, ये हमें दे रखा है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, find the height of the pole, मतलब ए बी की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले जो भी हमें गिवन है वो लिख लेते हैं। हमें गिवन क्या है, A C equal to 20 metre given है, एंगल जो है हमारा theta equal to 30 degree given है। हमें हाइट ऑफ द पोल निकालनी है तो उसको हम एज्यूम कर लेते हैं, let height of pole, height of pole equal to H metre. समझ में आ गया यहां तक। अब बात करते हैं इन ट्रायंगल एबीसी, क्योंकि यहां पे 90 डिग्री एंगल फॉर्म कर रहा है तो हम ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन को यहां पे यूज कर सकते हैं। तो कैसे लिखना है, इन ट्रायंगल एबीसी। यहां पे ध्यान से देखो बच्चों, हमने ये वैल्यू निकालनी है और हमें ये गिवन है, तो ये क्या होता है हमारा परपेंडिकुलर, ये क्या है हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रिलेशन क्या होता है हमारा, साइन थीटा होता है, क्योंकि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, ये दोनों ये निकाल लिए, हमें ये चीज गिवन है, तो इन दोनों का रिलेशन देखेंगे। क्योंकि आप कमेंट करके पूछते हो मुझसे कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन यूज करना है, तो ऐसे ही पता लगेगा बच्चों, जो चीज हमें गिवन हो और जो निकालनी हो उनका रिलेशन देख लो आप। परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रिलेशन होता है साइन थीटा, तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा sine theta equal to A B by A C. अब वैल्यू पुट कर लो, थीटा कितना है 30 डिग्री, तो साइन 30 is equal to A B की वैल्यू क्या है, एच अपॉन में ए सी क्या है बच्चों, 20। अब साइन 30 की वैल्यू क्या होती है हमारी, वन बाई टू होती है, तो one by two is equal to H by twenty. Twenty किस तरह मल्टीप्लाई हो जाएगी तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी बाई टू। तो 2 से इसको कट करेंगे, टू टेन जा टेन ट्वेंटी, तो एच जो आ गया मेरा वो आ गया 10 मीटर। तो यहां पे क्या लिख देंगे हम, height of pole is equal to 10 metre. This is the answer. समझ में आ गया क्वेश्चन? कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए, कमेंट करके पूछ सकते हो, स्क्रीनशॉट शेयर करके पूछ सकते हो। बस आपको full and full marks gain करने हैं। कहीं पे भी अटको, कहीं पे भी दिक्कत फील करो, मैं आपके सपोर्ट में बैठा हूं, टेंशन मत लो बिल्कुल भी। आप भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.